नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका jyotish disha सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend santosh santoshi. शुरुआत करते हैं नए दिन की, नए सप्ताह की। आज एक नया सप्ताह आरंभ हो रहा है। आषाढ़ शुक्ल पक्ष में हम लोग प्रवेश कर चुके हैं और आज का दिन अभी और आप हमसे मुंबई में मुलाकात कर सकते हैं। कल से आप मिलेंगे हमसे गाज़ियाबाद में। मित्रों, पितृ ऋण के विषय में जितनी जानकारी हमने दिया है उसमें ज़्यादा विलंब ना करिए, आप लोग फटाफट अपना रजिस्ट्रेशन जरूर करा लीजिएगा। सुबेरा हो चुका है तो राशिफल की शुरुआत करते हैं। आइए जानते हैं आज का पंचांग।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha सत्य की राह।
आषाढ़ माह शुक्ल पक्ष द्वितीया तिथि सुबह आठ बजकर उन्नीस मिनट तक, इसके बाद तृतीया तिथि का उदय होगा। चंद्रमा कर्क में है, नक्षत्र अश्लेषा है, योग रहेगा वज्र। तदनुसार दिनांक 12 जुलाई दिन सोमवार। सोमवार को राहु काल सुबह साढ़े सात से नौ और गुलिक काल दोपहर डेढ़ से तीन बजे तक। राहु काल में नए और शुभ काम का आरंभ शास्त्र मना करते हैं, लेकिन गुलिक काल में शास्त्र कहते हैं कि आप कर लीजिए जो करना है, काम आपके बन जाएंगे, शुभता आपको जरूर मिलेगी। मेष से लेकर मीन तक पूरे दिन का हाल, एक एक क्षेत्र का हाल, सब कुछ यहीं अभी तुरंत लीजिए आज की भविष्यवाणी। मेष राशि, थोड़ा सा शिक्षा में आज मन उचट जाएगा, थोड़ा सा उचटेगा, बाकी पेस पकड़े रहेंगे। व्यापार कष्ट देगा, प्राइवेट सेक्टर में लाभ होगा, वाहन का सुख मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन की स्थिति दोपहर तीन बजे के बाद बनेगी। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा, पत्नी के साथ विचार मैच करेंगे, लेकिन लव लाइफ में आज उलझन आएगी। लव लाइफ को लेकर के आज थोड़ा सा सजग रहने की आवश्यकता है, समस्याएं गंभीर हो सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन माइग्रेन और दांतों की तकलीफ प्रदर्शित करता है। प्रयोग के तौर पर शुभता के लिए आज भगवान गणेश के समक्ष एक घी का दिया जलाइएगा। क्या नहीं करना है, पलटकर जवाब किसी को मत दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत 67। वृषभ राशि, थोड़ा सा मन खिन्न रहेगा, पढ़ाई में मन कम लगेगा, पूरे दिन थोड़ी सी परेशानी पारिवारिक दिक्कतों के कारण दिखाई देती है। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में कोई रुकावट परेशानी नहीं आ रही है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए टफ सिचुएशन पैदा करेगा, यहाँ पर आप पर कुछ प्रेशर फील करेंगे आप। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अनुकूल है, किसी तरह की समस्या नहीं होगी। दाम्पत्य जीवन में बच्चों को लेकर के आज बड़े निर्णय लिए जाएंगे। लव लाइफ आपके लिए बहुत अच्छा है, सकारात्मक है। लव लाइफ में सब कुछ बहुत शुभ होगा।
स्वास्थ्य के मामले में पेट, लीवर, आंख की दिक्कत हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए? आज के दिन को बेहतर करने के लिए भगवान विष्णु को याद करते हुए ओम नमो भगवते वासुदेवाय का सात बार जाप कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज के दिन किसी अजनबी पर भरोसा कतई नहीं करना है। नीला रंग शुभ है, उनचास प्रतिशत का भाग्य है। मिथुन राशि, कुछ परेशानियां, मुश्किलें आ रही हैं, व्यापार नहीं चल पाएगा, पढ़ाई में भी आज मन थोड़ा सा कम लगेगा। वैसे तो दिन ठीक है, हाँ शाम होते होते कोई रिजल्ट पॉजिटिव आ सकता है। प्राइवेट सेक्टर में आज पैसा कहीं ना कहीं ब्लॉक होता हुआ दिखाई देता है। दोस्तों के साथ मनमुटाव की स्थिति बन सकती है। सरकारी क्षेत्र अच्छा रहेगा, पति पत्नी के बीच बहुत सौहार्द रहेगा, बच्चों से संबंधित अच्छे निर्णय लिए जाएंगे, लव लाइफ में उलझन पैदा होगी। वैवाहिक चर्चा को आज टाल देने में ही भलाई है। स्वास्थ्य के मामले में डाइजेशन, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। मिथुन राशि वालों को उपाय क्या करना चाहिए? आज के दिन को बेहतर करने के लिए गेहूं के आटे का दान बहुत शुभ होगा। और क्या नहीं करना है? आज बच्चों से उलझना नहीं है। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत 68। कर्क राशि, दिनांक 12 जुलाई, दिन सोमवार। पढ़ने में आज खूब मन लग रहा है। शिक्षा से संबंधित कोई बहुत अच्छा फैसला लिया जा सकता है। व्यापार कष्ट देता, लेकिन आपकी बुद्धिमत्ता से बिजनेस में ग्रोथ बढ़ेगा। प्राइवेट सेक्टर तनाव दे रहा है, स्थिति बहुत स्पष्ट नहीं है। सरकारी क्षेत्र में कुछ उलझन हो सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर आपको तैयार रहना होगा, किसी न किसी तरह की जांच में फंसे सकते हैं आज। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ सौहार्द बढ़ेगा। जो विवाद की स्थिति थी वो शाम होते होते ठीक हो जाएगी। लव लाइफ आपके लिए परेशानी का कारण बन रहा है। लव लाइफ की स्थिति कहीं से भी ठीक नहीं लग रही, परेशानियां बढ़ती जा रही हैं। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन, बैक की प्रॉब्लम और हार्ट की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज दिन बेहतर करना है? बजरंग बली को याद करते हुए लाल सिंदूर का तिलक मस्तक पर लगा लीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों से उम्मीद नहीं करना है। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत 65। सिंह राशि, 12 जुलाई, पढ़ने में तो टॉप कर रहे हैं, शिक्षा में बहुत उन्नति रहेगी, शैक्षणिक स्थिति आपकी अच्छी रहेगी। व्यापार आपके लिए कष्ट देगा, बिजनेस को लेकर आपको सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन बताएंगे हम। प्राइवेट सेक्टर, वाहन का सुख मिलेगा, मकान की चिंता छोड़ देनी है आज। दोस्त मददगार होंगे, बॉस प्रसन्न रहेंगे। सरकारी क्षेत्र में उलझन बढ़ सकती है, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए पक्ष में नहीं है, परेशान कर रहा है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पति पत्नी के बीच बहुत सुखद यात्रा रहेगी आज। लव लाइफ में कुछ उलझन बढ़ सकती है, लव लाइफ की स्थिति ठीक नहीं लग रही है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, लीवर, बैक की प्रॉब्लम, आंखों की तकलीफ हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर माँ दुर्गा को प्रणाम करना है, लाल पुष्प माँ के चरणों में रखना है। और क्या नहीं करना है? ब्लैक कलर नहीं पहनना है। सफ़ेद रंग की शुभता है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य है।
कन्या राशि, अच्छा समय है, शिक्षा में बहुत मन लगेगा, शिक्षा का क्षेत्र आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। व्यापार तकलीफ दे रहा है, बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए भारी पड़ेगा, प्राइवेट सेक्टर मुश्किलों में डाल रहा है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अनुकूल है, गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की रुकावट नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पति पत्नी के बीच सौहार्द रहेगा, एक दूसरे को मजबूती के साथ आगे लेके जाएंगे। लव लाइफ मुश्किलों में डालेगा, परेशानियां बढ़ सकती हैं, सोच समझकर फैसला लेना होगा। स्वास्थ्य के मामले में आंखों की तकलीफ, आंखों से पानी आना, डाइजेशन प्रॉब्लम, कमर में दर्द की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि कन्या है? ओम नमः शिवाय, शिव पंचाक्षरी मंत्र का जाप करिए। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। केसरिया रंग शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य है। तुला राशि, दिनांक 12 जुलाई, अच्छे से मन लगेगा पढ़ने में, किताब उठाएंगे तो चीज़ें समझ में आएंगी। आज शिक्षा का क्षेत्र आपका बहुत ब्राइट है। व्यापार कष्ट देगा, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है, प्राइवेट सेक्टर में तनाव बढ़ रहा है, सोच समझकर फैसला लीजिए। सरकारी क्षेत्र उलझन बढ़ाएगा, गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति कहीं से भी सकारात्मक नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को समझेंगे। आज लव लाइफ में कुछ तनाव था, शाम होते होते वो दूर हो जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में डाइजेशन की दिक्कत है और शुगर बढ़ेगा। प्रयोग क्या करना चाहिए तुला वालों को आज? शहद शिवलिंग पे चढ़ा दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? बड़ों का अनादर नहीं करना। गुलाबी रंग शुभ है, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, थोड़ा सा मुश्किल आज का दिन लगेगा। आश्लेषा नक्षत्र है आज, चंद्रमा का मानसिक तनाव बढ़ सकता है। व्यापार कष्ट देगा, पढ़ाई नहीं हो पाएगी। बिजनेस में रिस्क आज नहीं लेना है। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज सकारात्मक पक्ष दिखा रहा है। प्राइवेट सेक्टर में सब तरह से आप मजबूती प्राप्त करेंगे। सरकारी क्षेत्र तो मुश्किल दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ भी ठीक नहीं लग रहा। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पति पत्नी के बीच बहुत स्नेह रहेगा, एक दूसरे को खूब समय देंगे। आज लव लाइफ में उठापटक दिखाई देता है, सोच समझकर फैसला लीजिए, जल्दीबाजी कतई नहीं करना है। स्वास्थ्य के मामले में पेट की दिक्कत, आंखों की तकलीफ और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि वृश्चिक है? आज प्रयोग के तौर पर उल्टी हथेली पर आटा और चीनी रखकर किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज अधिक खर्च नहीं करना है। बैंगनी रंग शुभ है, चौंसठ प्रतिशत का भाग्य है। धनुराशि, दिनांक 12 जुलाई, पढ़ने में आज खूब मन लग रहा है, सुबह से ही आप एकदम चैतन्य महसूस करेंगे। शिक्षा में आज अच्छा अचीव करेंगे। व्यापार कष्ट देगा, बिजनेस में रिस्क नहीं लेना है, पार्टनरशिप बिखर सकती है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अच्छा है, नई जगह अप्लाई कर सकते हैं, बॉस पुराने वाले प्रसन्न रहेंगे। सरकारी क्षेत्र में तो स्थिति आपके हाथों से बाहर जाती दिखाई देती है।
लेन देन सावधानी से करें, मकान में निवेश कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पत्नी के प्रति आपके विचार बहुत मजबूती देंगे। लव लाइफ आपके लिए भारी पड़ेगा। लव लाइफ की स्थिति कहीं से भी पक्ष में नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द, लीवर, आंख, पेट की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए धनु राशि वालों को? उल्टी हथेली के ऊपरी सतह पर हल्का सा सरसों का तेल लगा लीजिएगा। चंद्र और मंगल को बैलेंस करना है, क्या नहीं करना है। आज धनु राशि वालों को ब्लैक कलर नहीं पहनना है। ऑरेंज कलर की शुभता है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, पढ़ाई के लिए आज जो सोचेंगे, विचार करेंगे, वो पूरा हो जाएगा। शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार आपका अच्छा चलेगा, बिजनेस में लाभ होगा, पुरानी समस्याओं का हल निकलेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए तनावपूर्ण स्थिति पैदा कर रहा है, प्राइवेट सेक्टर में दिक्कतें बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र में अनोखे रूप से आप आगे बढ़ेंगे। दाम्पत्य जीवन परेशान करेगा, लेकिन शाम होते होते एक दूसरे के प्रति विश्वास बढ़ेगा। लव लाइफ बहुत अच्छा है, आज विवाह की चर्चा जरूर करिएगा, खुशखबरी मिल सकती है। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन, आंखों की तकलीफ, डाइजेशन प्रॉब्लम और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए आज? किसी बुजुर्ग को दवा देकर प्रणाम करिएगा, आशीर्वाद लीजिएगा। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत 50। कुंभ राशि, बहुत अच्छा समय है, मानसिक प्रसन्नता रहेगी, पढ़ाई आज अच्छी करेंगे, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं आ रही है। व्यापार कष्ट दे रहा है, बिजनेस की स्थिति हाथ से निकल रही है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल रहेगा, नौकरी में प्रमोशन होगा, वाहन का सुख मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में उलझन बढ़ सकती है, बॉस के साथ विवाद की स्थिति पैदा हो सकती है, काम का बोझ ज़्यादा रहेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के विचार आज बहुत अच्छे से मैच करेंगे। बच्चों को लेकर के सटीक निर्णय लिया जा सकता है। आज लव लाइफ में उलझन बढ़ेगी, शाम होते होते पैचअप के लिए थोड़ा सा झुक जाइएगा अगर आपकी राशि कुंभ है। लव लाइफ सदाबहार करिए, love tip जरूर कर लीजिएगा AstroFriend वाला, हमारा ही love tip. स्वास्थ्य के मामले में आज माइग्रेन और पेट की समस्या, सिंपल प्रयोग क्या करना चाहिए? नीला वस्त्र धारण करिए। क्या नहीं करना है? दूसरों के काम में दखलंदाजी नहीं करनी है। नीले रंग की शुभता है, पचहत्तर प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन, शिक्षा में लाभ होगा, कोई समस्या नहीं आएगी, पढ़ने में आप टॉप करेंगे। व्यापार कष्ट देगा, बिजनेस में रिस्क मत लीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर अच्छा है, नई नौकरी के लिए प्रयास करिएगा। दक्षिण दिशा से ऑफर आएगा। सरकारी क्षेत्र में लेन देन सावधानी से करें, बॉस की बातों को मानने में ही भलाई है। लव लाइफ और मैरिड लाइफ, मैरिड लाइफ में थोड़ा सा तनावपूर्ण माहौल रहेगा, लेकिन शाम होते होते बैलेंस बना लेंगे।
परिजनों का सानिध्य बहुत उत्तम रहेगा और लव लाइफ तो ठीक है, अच्छा है, इसमें कोई समस्या दूर दूर तक दिखाई नहीं देती है। स्वास्थ्य के मामले में आज हार्ट की प्रॉब्लम और लीवर की समस्या हो सकती है। उपाय के तौर पर गौ माता को हरा चारा देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है, आज किसी स्त्री का अनादर अपने द्वारा न होने दीजिएगा। हरे रंग की शुभता है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। राशियों का हाल जाना, बात दो जानकारी की स्पेशल फटाफट जानिए। आप परसों से हमसे गाजियाबाद मुलाकात कर सकते हैं। कल तक अभी हम मुंबई में हैं। बात हम भाग्याक्षर की करते हैं। एक छोटा सा दिखने वाला अक्षर आपके भाग्य को कैसे पॉलिश करता है, ये बस महसूस करिए, नोट करके इस शुभ भाग्याक्षर को। अ, मेष राशि, भ अक्षर वृषभ, म मिथुन, फ अक्षर कर्क, वा सिंह, क अक्षर कन्या, जा तुला, ह अक्षर वृश्चिक, रा धनु, य अक्षर मकर, प कुंभ, ल अक्षर मीन, झ। सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक वाली कलम से लिखकर अपने पास रख लीजिएगा। चलते चलते फटाफट सक्सेस की छह काले चने सर से तीन बार उल्टा वार कर किसी पौधे के नीचे रख दीजिएगा। जिनकी आज 12 जुलाई को बर्थ एनिवर्सरी है, उनके लिए तीन बच्चों की शिक्षा में मदद करके दो लोगों को भोजन कराना है। और जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, हल्दी का दान पति पत्नी मिलकर करें और दो पीपल के पौधे किसी पब्लिक प्लेस पर लगा दें। शुभकामनाएं देते हैं आप लोगों के उज्जवल भविष्य के लिए। हमें अनुमति दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। 30 सितंबर से 6 अक्टूबर वाले पितृ ऋण शांति महायज्ञ में सम्मिलित होने के लिए विलंब न करिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, have a nice day. नमस्कार।